Hello my dear friends, brothers and sister, आप सभी लोगों को नमस्कार, सादर प्रणाम एंड जय हिंद। आपके अपने यूट्यूब चैनल Dilli Maths में हार्दिक स्वागत है, हम अभिनंदन करते हैं। आज चर्चा का बिंदु की UP TGT PGT LT 2022 विज्ञापन की सूचना सीएम योगी जी ने किया ऐलान, सीएम ने दिया आदेश। तो मित्रों, आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर इस चैनल पर न्यू विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब तो करें ही, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में लाइक शेयर करें जिससे सभी भाई बहनों को सूचना मिल सके। आगे हम चर्चा का बिंदु है कि तो मित्रों, आज हम चर्चा करेंगे UP TGT PGT 2022 की नई भर्ती के बारे में कि कब तक इसका विज्ञापन आ सकता है। वीडियो पूरा अंत तक देखिए, तभी आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो मित्रों, सही कहते हो, लगातार तैयारियां चल रही हैं माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में विज्ञापन को लेकर Adhiyachan मांगे जा रहे हैं और जो Adhiyachan प्राप्त हुए हैं उनके सत्यापन भी हो रहे हैं। हालांकि जो पदों की संख्या है फिलहाल वह काफ़ी कम है, लगभग 5000 पद हैं TGT PGT 2022 के दोनों को मिला करके ये काफ़ी कम है, लेकिन अभी इतने में संतुष्टि नहीं है, पद आगे बढ़कर ही आना है। और साथ में प्रधानाचार्य की भर्ती भी होनी है इस बार लगभग 2000 पदों पर। तो लगातार प्रतियोगी शिक्षक यही मांग करें कि पदों की संख्या को और बढ़ाया जाए, फिर से Adhiyachan लिया जाए, क्योंकि पदों की संख्या काफ़ी कम है। इसी के साथ साथ चयन बोर्ड में प्रेजेंट टाइम में कोई सदस्य भी नहीं है, कम से कम 5 सदस्य होने चाहिए। कुल सद-, 10 सदस्य होते हैं और एक अध्यक्ष होता है, यानी कि 11 लोग होते हैं चयन बोर्ड में। तो यहाँ पर सभी सदस्य रिटायर हो गए हैं, लेकिन विज्ञापन निकाल दिया गया है और सदस्यों के चयन की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। तो जल्दी ही नए सदस्य आ जाएंगे और उसके बाद जो नई भर्ती है उसकी जो प्रक्रिया है वह काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ेगी और जो पुरानी प्रक्रिया है उसे भी पूरा किया जाएगा। तो ये समझो कि चयन बोर्ड में लगातार काम हो रहा है, बिल्कुल भी ना सोचो कि काम नहीं हो रहा है, भर्ती नहीं आएंगी, ऐसा बिल्कुल भी अपने मन में विचार ना लाएं और ना ही ऐसे सोचें। पूरी कोशिश है, योगी जी भी लगी हुई है, भर्तियां आएंगी जरूरी। अभी हाल ही में अभी आपने देखा होगा यूपी ट्रिपल एस सी ने 4 नोटिसें जारी की है, एग्जाम कैलेंडर भी निकाला गया है, लेखपाल परीक्षा तिथि घोषित हुई है, बहुत सारी परीक्षाओं की डेट का ऐलान हुआ है। एलडीए का, यूडीए का, इंस्पेक्टर को भी भर्ती आई और यहाँ तक कि लोक सेवा आयोग लगातार भर्ती निकाल ही रहा है। lt grade की पूरी तैयारियां चल रही हैं और एपीयू की भी भर्ती आ गई है और पीसीएस के भी आवेदन हो गए हैं। और इसके सा-, और इसके अलावा भी महत्वपूर्ण निर्देश सीएम योगी जी का मेन जो निर्देश है दिया है गया है कि सभी चयन बोर्डों को, सभी भर्ती बोर्डों को कि आप 100 दिनों के अंदर अंदर क्या करने वाले हैं कि एक कार्य योजना बनाई है और जो भी भर्तियां फंसी हुई हैं और जो नई भर्तियां हैं उनका विज्ञापन निकाले। ऐसी कड़ी में बहुत सारी भर्तियां देखने को मिल रही हैं। हालांकि पदों की संख्या काफ़ी कम आ रही है, तो इसी क्रम में UP TGT PGT 2022 की भर्ती भी होनी है और नए सदस्यों के चयन के बाद भर्ती की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी और जून लास्ट में या जुलाई में ज़्यादा चांस है कि जुलाई में नया नोटिफिकेशन निकल सकता है। लेकिन अभी तक की सबसे बड़ी मांग यही है कि UP TGT PGT 2022 के लिए कि सभी प्रतियोगी शिक्षक मांग कर रहे हैं सत्ताईस हजार पदों पर टीजीटी पीजीटी का विज्ञापन निकाला जाए, लेकिन अब लेकिन ये अभी तो होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। इसके पलट अगर हम बात करें तो सीएम योगी जी ने कहा था पिछले कार्यकाल में ही कि सत्ताईस हजार पदों पर माध्यमिक शिक्षा विभाग में चयन की प्रक्रिया शुरू किया जाए, लेकिन उसके बाद कुछ भी कार्रवाई देखने को नहीं मिली है। तो इसी को लेकर के प्रतियोगी शिक्षक मांग कर रहे हैं कि पदों की संख्या को बढ़ाया जाए और अच्छे खासे पदों पर भर्ती निकाली जाए। देखते हैं कि अब आगे क्या होता है, लेकिन अब ये क्लियर हो गया है कि चयन बोर्ड टी UP TGT-PGT 2022 की भर्ती कराएगा, क्योंकि इसी बीच में एक ऐसी खबर भी आई थी कि नया शिक्षा सेवा चयन आयोग बनेगा, वही भर्ती कराएगा, प्राथमिक की भी उच्च की भी, यानी कि सबकी। लेकिन ऐसा नहीं है, नए आयोग में अभी और भी समय लगने वाला है। तो फिलहाल उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ही UP TGT PGT 2022 और प्रधानाचार्य की भर्ती कराएगा। और आपको मालूम कि UPPSC तो lt grade की भर्ती को निकालने की भी तैयारी में है। तो ये समझो कि बहुत दिनों बाद प्रधानाचार्य की भर्ती भी होने जा रही है, क्योंकि 2013 के बाद कोई भी प्रधानाचार्य की भर्ती उत्तर प्रदेश में नहीं हो पाई है। तो भर्तियां आएंगी निश्चित है, इसके लिए आप लोग तैयार रहें, पढ़ाई बिल्कुल करते रहें, तैयारी करते रहें और पॉजिटिव होकर एक बार आप फिर से लग जाएं, सब अच्छा होगा, सभी के साथ अच्छा होगा, बिल्कुल भी टेंशन न ले। अभी तक के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।